नारक में ही एक ऐसा भव है, कि नारक भव देवों से भी आगे बढ़कर के हो जाथा। देव दो ही गतिवे जाथ सकते हैं, देव नहीं हो सकते हैं, और नारक भी नहीं हो सकते हैं, और बोत किरेंच भी हो सकते हैं, मनुष भी हो सकते हैं, किन्टु ऐसे ही मनुष भी हो सकता है, लेकिन देव एकेंद्री भी हो सकता है, यह अपने आप में बहुत महत पुर्न बिंदू है, मतलब देवों में कशान की मंदता होते हुए भी बार्वे सर्व से आने वाले तक तेरियंच पशु बन सकते हैं और सौधर्मोरे शान सरगगत देवी देवताई ये खिंद्री भी बन सकते हैं सोचो विचार करो कहां पर गणित गड़बरी हो रहे है गणित में हिसाब किताब में कहां क्या हो रहा है तो आचार कहते हैं ये विस्यों का परिनाम है जो हम नहीं समझ पाते और वहां पर भी बंद कर लेते नार के सूक्ष्म नहीं होंगे नार की एकिंद्री थे ले करके असंगी पंचेंद्री तक भी नहीं होंगे फिन्तु गर्वज ही होंगे और एक प्रकार से गर्वज हो करके भी संगी पंचिन्द्री ही होंगे एने साजे के सारी चौराइश ना की उनिस्तान को समाप्त करके एक मात्रिक गर्वज ही होंगे गर्वज होने के लिए एक प्रकार से बहुत पुन्य के आवस्च सकता है ऐसे कौन सा वो पुन्य कर रहा है वह यही कर रहा है कि यहां से मैं निकल जाओंगा तो दुभारा आने की बात ही नहीं करूंगा यह पश्चाता की आगरी वे वो जुनस्ता रहता है फल शरूप शूक्ष भी नहीं होता बादर ही होता तो आप पर्याप्त भी वह नहीं होता और वह आप पर्याप्त नहीं होते हुए भी पर्याप्त होते हुए भी वहाँ भी अकल्मर्ण नहीं होता यहां होने के वो प्रांथ अकाल्मर्ण हो सकता है अगर गुरु वर्क का सानिध्य पाना तो विद्यसागर.गुरु पर सरूर आना